नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम स्वागत करता हूं हमारे और आपके YouTube channel online process में। दोस्तों, बिहार में मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन हुआ था, जिसका आवेदन एक जून से स्टार्ट हुआ था और यहाँ पर दोस्तों उसका आवेदन होने के बाद उसका सिलेक्शन लिस्ट यहाँ पर अभी जारी किया गया है। अगर आप उस सिलेक्शन लिस्ट में अपना नाम चेक करना चाहते हैं, अगर उस सिलेक्शन लिस्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के अंतर्गत चार योजनाओं का यहाँ पर आवेदन हो रहा था। अगर आप उन चारों में से किसी में भी आवेदन किए होंगे तो आपका सिलेक्शन लिस्ट जारी कर दिया गया है। सिलेक्शन लिस्ट को कैसे डाउनलोड करना है उसके बारे में चलिए लाइव अपने मोबाइल स्क्रीन पर आपको दिखला देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको मोबाइल पर आपको गूगल ओपन करना है। गूगल में online process dot com ये वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट वाले में आपको यहाँ पर बिहार मुख्यमंत्री उद्यमी योजना का लिस्ट कैसे देखें इसके बारे में आपको यहाँ पर इस पोस्ट पर आपको क्लिक कर लेना है। इसमें लगभग लगभग सोलह हज़ार लोगों का सिलेक्शन हुआ है। उसमें से अगर आप भी हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिलेक्शन लिस्ट ये सब सारा चीज़ आ चुका है। नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं एस सी एस टी के लिए यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट है, ई बी सी के लिए है, यहाँ पर युवा उद्यमी योजना के लिए, महिला उद्यमी योजना के लिए यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट दिया गया है। अगर आप मान लीजिए ईबीसी के लिए आप आवेदन किए थे तो ईबीसी वाले पे क्लिक here पर क्लिक करके आप अपना लिस्ट चेक कर सकते हैं। चलिए, मैं यहाँ पर ईबीसी के लिए आवेदन किया था तो मैं यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करूँगा और ईबीसी का जो भी यहाँ पर पीडीएफ रहेगा वो पीडीएफ हमारा यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद आपका यहाँ पर दोस्तों आपका ऑटोमेटिक ओपन होकर के आ जाएगा। जैसे दोस्तों यहाँ पर ईबीसी का छः पॉइंट नाइन एम बी का था तो यहाँ पर लिस्ट मेरा ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों आपसे रजिस्ट्रेशन, आपका registration number, district, first name, last name, father name, date of birth, address, mobile number ये सब दिया गया है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और फाइंड करना है, क्योंकि दोस्तों सिंपल वे यही है एक बार में आपको अपना आपका नाम सर्च करने का। अब यहाँ पर फाइंड करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन मिलता है। पहला नंबर कि आपको यहीं पर अगर आपका पीडीएफ अगर है, अगर आपका पीडीएफ है तो आपका यहाँ पर एक मिलेगा ऑप्शन, यहाँ पर इससे आप चेक कर सकते हैं। अगर आपका यहाँ पर नहीं मिलता आप थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ पर फाइंड पर क्लिक कर सकते हैं। मेरा फाइंड पहले ही है तो मैं यहाँ पर फाइंड पर क्लिक करके जो भी यहाँ पर नंबर रहेगा, जिन आपका अगर आवेदन किए थे तो वो नंबर, जिस नंबर से आपने आवेदन किया था वो नंबर यहाँ पर डालेंगे, अपने आप यहाँ पर लिस्ट में नाम आ जाएगा। चलिए, मैंने यहाँ पर एक लोगों का आवेदन किया था, मैं एक बार उनका नंबर टाइप करके मैं यहाँ पर सर्च करके आपको दिखला देता हूँ उनका आवे आया है या फिर नहीं। मैं यहाँ पर सर्च वाले पर मैं क्लिक करूँगा। सर्च पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैंने उनका नंबर कॉपी करके रखा था, मैं यहाँ पर फाइंड किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उनका नंबर यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर में भी मिल रहा है और यहाँ पर उनका नाम ये सब सारा चीज़ आ रहा है। यहाँ पर दोस्तों ये बिजली पंखा असेंबलिंग का यहाँ पर उन्होंने आवेदन किया था, बिजली पंखा असेंबलिंग के लिए वहाँ पर ये प्रोजेक्ट सेलेक्ट किए हुए थे। इसी तरह से आप यहाँ पर अपना सिलेक्शन लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं। अगर आपका सिलेक्शन लिस्ट में नाम आया है तो आप हमें हाँ करके कमेंट करके बताइएगा। अगर आपने आवेदन किया था, अगर आपका नाम नहीं आया तो आप यहाँ पर ना करके आवेदन यहाँ पर कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए नेक्स्ट टॉपिक के साथ।